तो इस वीडियो में हम देखेंगे यूपी board exam 2023 के लिए परीक्षा में कौन कौन सा सामान लेकर जाना चाहिए। स्टूडेंट वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पता चल सके कि board exam में हमें कौन कौन सा सामान लेकर जाना है। स्टूडेंट आप सभी को इस चैनल पर video lecture, hand written notes, previous year question paper, formula notes सारी चीज़ें मिल रही हैं। सो स्टूडेंट यदि आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो आइए देखते हैं कि board exam में हमें कौन कौन सी चीज़ें लेकर जानी है। स्टूडेंट जो कि सबसे पहला है एडमिट कार्ड अवश्य लेकर जाएँ। जो स्टूडेंट आपका एडमिट कार्ड है यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बिना एडमिट कार्ड के आप एग्जाम नहीं दे सकते। एडमिट कार्ड को स्टूडेंट आपको अवश्य ही ले जाना है, बिना एडमिट कार्ड के आप एग्जाम नहीं दे सकते। उसके बाद स्टूडेंट जो दूसरा पॉइंट है क्या है, एडमिट कार्ड का एक प्रति फोटो कॉपी घर पर अवश्य रखें, ताकि स्टूडेंट एक एडमिट कार्ड आपका भूल गया तो दूसरा एडमिट कार्ड रहे, यानी कि आपको परेशानी ना हो। अब अगला पॉइंट क्या है स्टूडेंट, एडमिट कार्ड को प्रतिदिन लेकर जाएँ। एडमिट कार्ड आप जिस भी दिन एग्जाम देने जा रहे हैं आपको प्रतिदिन अपना एडमिट कार्ड लेकर जाना है। तो आइए अब हम देखते हैं अगला पॉइंट क्या है। अगला पॉइंट है स्टूडेंट पारदर्शी बॉक्स। आपको क्या करना है, एक पारदर्शी जो बॉक्स आता है उस बॉक्स को लेना है। उस बॉक्स के अंदर ही अपने सारे सामग्री जैसे कि पेन हो गया, रबर हो गया, पेंसिल हो गया, यानी जितने भी सामग्री हैं आपको पारदर्शी बॉक्स के अंदर ही रख कर ले जाना है board exam में। तो अब हम देखते हैं आगे कौन सी चीज़ें ले जानी है। स्टूडेंट आपको कम से कम दो ब्लैक पेन ले जाना है। दो ब्लैक पेन जो कि आप पहले से जिस पेन से लिख रहे होंगे वही पेन आपको board exam में लेके जाना है। board exam में स्टूडेंट आपको नई पेन बिल्कुल नहीं लेके जानी है, क्योंकि जो नई पेन होती है वह स्टार्टिंग में सही नहीं चलती। स्टूडेंट आपको क्या करना है, board exam में वही पेन लेके जाना है जिस पेन से आप पहले से ही लिखते आ रहे हैं, और वह पेन नई नहीं होनी चाहिए। उस पेन को आप कुछ ना कुछ यूज करिए, उसके बाद ही board exam में लेके जाना चाहिए। तो स्टूडेंट अब अगला पॉइंट है हमारा दो ब्लू पेन, यानी कि हमें क्या करना है, दो ब्लैक पेन और दो ब्लू पेन आपको board exam में लेकर जाना है। यदि आपका एक पेन खराब हो गया तो दूसरा पेन आपका रहे, ताकि किसी से मांगने की आवश्यकता ना हो। अब स्टूडेंट अगला पॉइंट है हेडिंग के लिए डार्क बोल्ट ब्लैक पेन, यानी कि हेडिंग के लिए एक पेन आती है जो कि वह थोड़ी सी मोटी चलती है, तो वह क्या करना है, आपको हेडिंग के लिए वह पेन लेना है, जो कि हेडिंग के लिए डार्क बोल्ट ब्लैक पेन है। यह पेन थोड़ी सी मोटी चलती है, हेडिंग के लिए सबसे बेस्ट यही पेन होती है स्टूडेंट। अब हम स्टूडेंट आगे देखते हैं आगे हमें कौन कौन सी चीज़ें लेकर जानी है। तो स्टूडेंट आपको एक पारदर्शी स्केल लेके जाना है। जो स्केल होता है वह स्टूडेंट लेकर जानी है, यानी जो बड़ी वाली स्केल होती है, जैसे कि वह बड़ी वाली स्केल बारह इंच में आती है, तो आपको क्या करना है, यह बड़ी वाली स्केल लेकर जानी है स्टूडेंट। यहाँ पर आप वीडियो में देख सकते हैं कि यही वाली आपको स्केल लेके जानी है, यानी जो यह बड़ी वाली स्केल है। उसके बाद स्टूडेंट अगला पॉइंट है हमारा क्या, पेंसिल, रबर, कटर, यह तीन चीज़ें आपको लेके जानी है। स्टूडेंट समय के लिए आपको ज़रूरत पड़ेगा एक वॉच का, जो कि आपको board exam में नॉर्मल वॉच लेके जाना है, जो कि सुई वाली वॉच होती है, उस वॉच को board exam में लेके जाना है। आपको डिजिटल वॉच बिल्कुल नहीं लेके जानी है। अब उसके बाद स्टूडेंट अगला जो पॉइंट है हमारा क्या है, पानी की बोतल। आपको क्या करना है, अपना एक खुद का पानी का बोतल लेके जाना है, जिसमें आप पानी भर के रखे रहेंगे। यदि आपको जब भी प्यास लगेगी तो पानी को पी सकते हैं, आपको बाहर जाने की आवश्यकता नहीं, जिससे आपका समय बचेगा और समय बचेगा तो आप और क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं। उसके बाद स्टूडेंट board exam में आपको पैड लेकर जाने हैं, वह भी पैड एकदम न्यू होनी चाहिए, पैड पे कुछ भी लिखा न हो। यदि अनुमति होगा तो आपको लेके जाना है, अन्यथा बाहर ही आप एग्जाम पैड को रख देंगे। तो इस प्रकार से इतनी सारी चीज़ें लेके जानी है। अब स्टूडेंट आपको क्या करना है, आरामदायक दो मास्क, जो आपके लिए अच्छे मार्क्स हों तो वह आपको दो मास्क लेकर जाने हैं स्टूडेंट board exam में। तो इस प्रकार से स्टूडेंट हमने देखा कि board exam में हमें कौन कौन सी चीज़ें लेके जानी है। स्टूडेंट वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। स्टूडेंट वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। स्टूडेंट आप सभी को इस चैनल पर बोर्ड एग्जाम से संबंधित सभी प्रकार की वीडियो मिलती रहेंगी।